क्या होगा अगर रावण, थॉर और Dr Strange के बीच में फाइट हो जाए तो कौन जीतेगा? और इन तीनों में से सबसे पावरफुल कैरेक्टर कौन है? एसगार्ड का god of thunder Thor, master of mystic arts Doctor Strange या लंकापति दशानन रावण? तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए इसे बिल्कुल भी स्किप मत करना और एंड तक जरूर देखना ताकि तुम कुछ भी मिस ना करो। तो रावण, Dr Strange और थॉर तीनों अपनी सुपर पावरफुल और सुपर डिस्ट्रक्टिव स्ट्रेंथ की वजह से मोस्ट पावरफुल कैरेक्टर्स में से एक है और बहुत ही कम ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो एक्चुअली उन्हें हरा पाए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Ravan vs Dr Strange की और जानने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में से ज्यादा पावरफुल कौन है। बात करें रावण की तो रावण महादेव का सबसे बड़ा भक्त और अपने टाइम का सबसे इंटेलिजेंट राजा था, जिसे छह के छह शास्त्र और चारों वेद पूरी तरह से याद थे। रावण महान ऋषि विश्रवा और राक्षसों की रानी कैकेयी का बेटा था, इसलिए वो ब्राह्मण और असुर दोनों था और इसीलिए उसमें अपनी माँ की तरफ से राक्षसी गुण और शक्तियां और अपने पिता की तरफ से तेज दिमाग पहले से था और साथ ही अपनी कठोर तपस्या और मेहनत की वजह से इतनी शक्तियां और सिद्धियों को प्राप्त कर चुका था कि वो तीनों लोकों में सबसे शक्तिशाली बन चुका था। रावण ने एक बार कठोर तपस्या के दौरान ब्रह्मदेव को अपने दस सिर चढ़ाए थे, जिससे प्रसन्न होकर ब्रह्मदेव ने रावण को अमृतत्व का वरदान दिया था और वो इमॉर्टल हो गया और साथ ही उसके पास सुपर नेचुरल रीजनरेशन और हीलिंग की पावर्स भी आ चुकी थी। और ब्रह्मदेव के इस वरदान की वजह से देव, दानव, असुर, नाग या कोई भी जानवर रावण को नहीं मार सकता था और रावण को मार पाना सिर्फ किसी इंसान के लिए ही संभव था। रावण एक कुशल राजा था जो हमेशा अपनी सेना के आगे चलता था और उसने बहुत सारे युद्ध बगैर सेना के अकेले भी जीत लिए थे। रावण इतना ज्यादा शक्तिशाली बन चुका था कि तीनों लोकों में किसी के लिए भी उसको हरा पाना ऑलमोस्ट असंभव था। इसीलिए एक बार उसने यमलोक पे आक्रमण करके यमराज को बंदी बना लिया था, कुबेर से उसका पुष्पक विमान छीन लिया था और उसकी बात ना मानने पर शनिदेव तक को बंदी बना लिया था। रावण बहुत ही शक्तिशाली और ड्यूरेबल था और यहाँ तक कि वज्र, सुदर्शन और ब्रह्मास्त्र तक उसके आर्मर को तोड़कर उसके पार नहीं जा सकते थे। और उसकी शक्तियों और खौफ का अंदाजा तुम इस बात से लगा सकते हो कि इंद्रदेव और वरुण देव जैसे देवता सिर्फ उसका नाम सुनते ही वहां से डर कर भाग जाते थे। रावण के हीलिंग और रीजनरेशन पावर्स का एग्जाम्पल हमें फाइनल फाइट में मिलता है, जहां पर श्री राम ने रावण के हजारों सिरों को काट दिया था, पर फिर भी जैसे वो सिर को काटते थे वहां पर एक नया सिर आ जाता था। और इसी फाइट के दौरान रावण ने लक्ष्मण और हनुमान जैसे महायोद्धाओं को हरा दिया था और वानरों की आधे से ज्यादा सेना को ब्रह्मा के तमसास्त्र से एक ही सेकंड में मार डाला था। रावण के पास इमेंसिव स्ट्रेंथ थी, पर वो कभी भी फाइट के दौरान अपने ओपोनेंट पे अपनी फुल स्ट्रेंथ का यूज नहीं करता था, क्योंकि कहीं ना कहीं उसे डर लगा रहता था कि अगर उसने अपनी फुल स्ट्रेंथ का यूज किया तो वो सब कुछ डिस्ट्रॉय कर देगा। साथ ही उसके पास super strength, speed, stamina, durability और फ्लाई जैसे पावर्स भी थी, जो कि एक ट्रेंड वॉरियर था और वो हर तरह के कॉम्बैट और वेपन्स को यूज करना जानता था। रावण Dr Strange की तरह अपने ओपोनेंट की मूव्स को प्रेडिक्ट कर सकता था, अपने क्लोन्स बना सकता था और एंटमैन की तरह अपने साइज को छोटा बड़ा भी कर सकता था। साथ ही रावण का हर एक अटैक सुपर पावरफुल और मैजिकल होता था, जो कि अर्थ या पूरे के पूरे प्लैनेट्स को एक ही अटैक में डिस्ट्रॉय कर सकता था। तो ये थी रावण की पावर्स और रावण की पावर्स को अच्छे से जान लेने के बाद अब बात कर लेते हैं Dr Strange की और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर Dr Strange कितना पावरफुल है। तो अपना Dr Strange मिस्टिक आर्ट्स का मास्टर है, जो कि अपने आसपास की एनर्जी का यूज करता है स्पेल्स को कास्ट करने के लिए और वो इन स्पेल्स का यूज वो डिफेंस या अटैक पर्पसेस के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा Dr Strange उड़ सकता है, अर्थ पर कहीं भी पोर्टल ओपन कर सकता है और मिरर वर्ल्ड को भी ओपन कर सकता है, जहां पर होने वाली किसी भी चीज का रियल वर्ल्ड पर कोई भी इफेक्ट नहीं होता। पर Dr Strange को अपने स्पेल्स को कास्ट करने के लिए अपने हाथों को मूव करना पड़ता है और अगर कोई संभव उनके हाथ को बांध दे जिससे वो अपने हाथों को मूव ना कर पाए या कुछ भी ना बोल पाए तो वो सिंपल सी रस्सियों से भी नहीं छूट पाएंगे। इसके अलावा Dr Strange की बॉडी एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की है, जिसके पास कोई भी सुपर स्ट्रेंथ, स्पीड, स्टैमिना या ड्यूरेबिलिटी नहीं है, जो कि उनकी सबसे बड़ी कमजोरियों में से एक है और उनका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज भी है, क्योंकि at the end of the day Doctor Strange fancy कपड़ों में एक आम आदमी है, जो कि एक नॉर्मल से पंच से नॉकडाउन हो सकता है और मर भी सकता है। तो ये थी Dr Strange और रावण की पावर्स और इन दोनों की पावर्स को अच्छे से जान लेने के बाद अब बात कर लेते हैं फाइट कंपैरिजन की और जानने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में से ज्यादा पावरफुल कौन है और क्या Dr Strange रावण को हरा सकता है। तो Dr Strange बहुत ही पावरफुल कैरेक्टर है, जो कि मिस्टिक आर्ट्स का मास्टर है और बहुत सारे मैजिकल स्पेल्स भी जानता है, जिनका यूज करके वो थैनोस और डोरमामू जैसे कैरेक्टर से भी फाइट कर चुका है। पर रावण जैसा कुछ भी उसने ना ही फेस किया होगा और ना ही आज के बाद वो कभी करेगा। Dr Strange के पास एक एडवांटेज है कि क्योंकि वो एक इंसान है, इसलिए ब्रह्मदेव की वरदान की वजह से वो एक्चुअली रावण को मार सकता है, जबकि थॉर एक गॉड होने की वजह से और थैनोस एक एलियन होने की वजह से उसे नहीं मार सकता। पर क्या Dr Strange रावण को मार पाएगा? तो वेल इसका आंसर है बिग नो। रावण तीनों लोकों में सबसे शक्तिशाली राजा था, जिसका सिर्फ नाम सुनकर बड़े-बड़े महाशक्तिशाली राजा और इंद्रदेव और वरुण देव जैसे देवता भी डरकर भाग जाते थे, जो कि डेफिनेटली Dr Strange से कई गुना ज्यादा पावरफुल होंगे। अगर ये फाइट होती है तो रावण के लिए एक युद्ध के बजाय एक मदारी का खेल होगा, जहां पर एक डॉक्टर उसे अपने कुछ करतबों से इम्प्रेस करने की कोशिश करेगा। Dr Strange रावण को मिरर वर्ल्ड में ट्रैप कर सकता है, पर थैनोस मिरर वर्ल्ड को तोड़ चुका है और क्योंकि वो ऐसा कर चुका है इसलिए रावण भी कर सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली रावण थैनोस से कई गुना ज्यादा पावरफुल और इंटेलिजेंट है, जिसका हर एक अटैक सुपर डिस्ट्रक्टिव और मैजिकल होता है। In the end Doctor Strange सिर्फ कुछ फैंसी कपड़ों में एक आम आदमी है, जो कि अपने आसपास की एनर्जी को यूज करके कुछ करतब दिखा सकता है, पर ना ही वो रावण को मार सकता है ना ही उसे हरा सकता है। और मारना तो छोड़ो, Dr Strange के लिए रावण को हाथ लगाना भी एक बहुत बड़ी बात होगी और उसके पास विभीषण भी नहीं जाएगा ये बताने के लिए कि उसकी नाभि में अमृत है। जबकि दूसरी तरफ रावण के पास Dr Strange को मारने और हराने के लिए हजारों तरीके और लाखों वेपन्स हैं। पर हाँ, ऐसा हो सकता है कि रावण Dr Strange को ना मारे बल्कि उसे पिंजरे में बंद करके अपने दरबार में लगा दे, ताकि वो और वहाँ पे मौजूद सभी लोग उसके कुछ जादुई करतबों का आनंद ले सके। तो बात करते हैं Ravan vs Thor की और जानने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में से ज्यादा पावरफुल कौन है। बात करें थॉर की, गॉड ऑफ थंडर थॉर एक एस्गार्डियन गॉड है जो कि ओडिन का बेटा है और पूरे नौ रियाम्स का प्रोटेक्टर है। क्योंकि थॉर एक गॉड है इसलिए उसके पास सभी गॉडली सुपर पावर्स है। बात करें कुछ बेसिक पावर्स की, थॉर के पास godly strength, speed, stamina, durability और सुपर हीलिंग जैसी पावर्स है, पर वो अपने किसी भी पार्ट को रीजनरेट नहीं कर सकता। थॉर एक गॉड है इसलिए उसकी एज बहुत स्लोली बढ़ती है, इसलिए वो पिछले हजारों सालों से जिंदा है और अगले हजारों सालों तक जिंदा रहेगा और एज के साथ उसकी पावर्स और भी बढ़ रही हैं। थॉर गॉड ऑफ थंडर है इसलिए उसके पास थंडर से रिलेटेड पावर्स हैं जिसमें वो वेदर को कंट्रोल कर सकता है और बहुत ही पावरफुल लाइटनिंग अटैक्स भी कर सकता है। थॉर के पास म्योनी और स्टॉर्म ब्रेकर जैसी गॉडली वेपन्स भी हैं जिससे वो प्लैनेट्स को सेकंड्स में ही डिस्ट्रॉय कर सकता है और इमॉर्टल बीइंग्स को भी किल कर सकता है। थॉर इतना ज्यादा ड्यूरेबल है कि बड़े से बड़ा एनर्जी ब्लास्ट और अटैक भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता और वो न्यूट्रॉन स्टार की कॉन्सेंट्रेट एनर्जी बीम्स को भी सर्वाइव कर चुका है और पावर्स के मामले में छह इन्फिनिटी स्टोन्स की पावर्स को ब्रेक करके थैनोस का सीना चीर चुका है। तो ये थी थॉर की पावर्स और इन दोनों की पावर्स को अच्छे से जान लेने के बाद अब बात कर लेते हैं फाइट कंपैरिजन की और जानने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में से ज्यादा पावरफुल कौन है और फाइट होने पर कौन जीतेगा। तो थॉर फिलहाल एमसीयू का स्ट्रॉन्गेस्ट एवेंजर है जिसने हजारों लड़ाइयां लड़ी हैं, उन्हें जीता है, बहुत सारे सुपर विलन्स को हराया और न्यूट्रॉन स्टार की कॉन्सेंट्रेट एनर्जी बीम को भी सर्वाइव किया है। पर रावण जैसा कुछ भी उसने आज तक फेस नहीं किया होगा। थॉर के पास ऑलमोस्ट इंद्रदेव जैसी पावर्स है, पर इंद्रदेव थॉर से ज्यादा पावरफुल है और ज्यादा पावरफुल होने के बावजूद भी इंद्रदेव रावण के सामने आने से भी डरता था। थॉर रावण पे लाइटनिंग अटैक करेगा जिसका कुछ खास फायदा नहीं होगा। Hand to hand combat Ravan prefer नहीं करता और मोस्टली दूर से फाइट लेना पसंद करता है, इसलिए थॉर के पास उसका लास्ट ऑप्शन होगा उसका स्टॉर्म ब्रेकर और थॉर अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ रावण पर स्टॉर्म ब्रेकर से अटैक करेगा। वैसे तो थॉर का स्टॉर्म ब्रेकर रावण के आगे कुछ भी नहीं है, पर मान लो थॉर अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ अटैक करता है और वो हिट कनेक्ट भी होती है और वो थैनोस की तरह गलती नहीं करता और सीधे हेड पे एम करता है और मान लो समहाउ इस अटैक से रावण का सिर काट भी देता है, फिर भी रावण इससे नहीं मरेगा बल्कि रीजनरेट होकर वहां पर उसका दूसरा सिर आ जाएगा। जबकि दूसरी तरफ थॉर इस टाइप के किसी भी अटैक को सर्वाइव नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके पास फास्ट हीलिंग तो है पर उसके पास रीजनरेशन की पावर नहीं है। इसके अलावा ब्रह्मदेव के वरदान की वजह से रावण को सिर्फ कोई इंसान ही मार सकता है, जबकि थॉर एक गॉड है, इसलिए चाहे थॉर कुछ भी कर ले वो रावण को नहीं मार सकता। इन दी एंड थॉर ना ही रावण को हरा सकता है ना ही उसे मार सकता है, जबकि दूसरी तरफ रावण के पास थॉर को मारने के लिए हजारों वेपन्स और हजारों तरीके हैं और तीनों लोग रावण से ऐसे ही नहीं डरते। फाइट के दौरान चाहे जो भी हो पर रावण इस फाइट का एक अल्टीमेट विनर होगा और थॉर ना ही रावण को हरा सकता है ना ही उसे मार सकता है और थॉर के पास विभीषण भी नहीं जाएगा ये बताने के लिए कि उसकी नाभि में अमृत है। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी, इस फाइट की और क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है और एमसीयू या ऐसा कौन सा कैरेक्टर है जो रावण को हरा सकता है? कमेंट करके जरूर बताना। ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।